नमस्कार नवयुवकों, मेरा तजुर्बा कहता है कि जो नवयुवक जीतनी कम उम्र में बिजनेस करना शुरू कर देगा वो ज्यादा से ज्यादा तरक्की करेगा और जितना लेट करेगा उतना ही घाटे में रहेगा। मेरा मतलब है, यदि आप 21 से 25 की उम्र में अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद सरकारी सर्विस मिलती है या नहीं मिलती है, मिलती है वेल एंड गुड, और नहीं मिलती है तो आपको बिजनेस शुरू करने में देरी नहीं करनी चाहिए। यदि आप 38 से 40 वर्ष की उम्र तक नौकरी की प्रिपरेशन करने में लगे रहेंगे तो कमाने की उम्र निकल जाएगी। बंधुओं, बात आपको कड़वी लगेगी, मैं नौकरी करने वाला का हितैषी हूं, मगर कब तक सर्विस की तैयारी आप दो तीन चार पांच साल तक कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यदि वहां तक सफलता नहीं मिलती है, आपको कोई न कोई छोटा सा ही सही अपना एक बिजनेस शुरू कर लेना चाहिए। बात आती है बिजनेस शुरू करने के लिए कितने पैसे चाहिए। दोस्तों, बिजनेस आप पच्चीस हजार से शुरू कर सकते हैं, बिजनेस आप पचास हजार से शुरू कर सकते हैं, बिजनेस आप पांच लाख रुपए से शुरू कर सकते हैं, बिजनेस आप पचास लाख रुपए से शुरू करते हैं, कर सकते हैं, और आगे की बात तो आप जानते ही हैं। अब बात आती है कि पच्चीस हजार रुपए से कौन-कौन से बिजनेस किए जा सकते हैं, इसी वीडियो में मैं बताऊंगा। इससे पहले कुछ आपके और सवाल आ रहे हैं, उनके जवाब दे देता हूं। वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो जाए, बने रहिए मेरे साथ और मेरे अनुभव के आधार पे आपको बहुत कुछ सीखने का मिलेगा, ये मैं आपको विश्वास दिला सकता हूं। पहला सवाल है, आप बिजनेस क्यों नहीं कर पा रहे हैं? आज तक आपने बिजनेस क्यों नहीं किया? उसका जवाब यह है कि ज्यादातर लोगों के दिमाग में एक ही बात रहती है कि बड़े घर का बेटा हूं, बड़े बाप का बेटा हूं, ये बिजनेस छोटा है, जो पच्चीस हजार रुपए से शुरू किया जाएगा ये बिजनेस छोटा है। दोस्तों, यहां मेरा कहने का मतलब ये है कि बिजनेस कभी छोटा नहीं होता।
आप छोटे पैसे से बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो बिजनेस छोटा है। आपके पास बड़ा पैसा है, कीजिए ना बड़े पैसे से, मगर कब? आप तो दादाजी कहते हैं पच्चीस हजार रुपए से ही शुरुआत करो। हाँ, मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपको घर वालों से पैसे लेकर के बिजनेस नहीं करना है। तो फिर बिजनेस कैसे करेंगे दादाजी? अपनी पॉकेट मनी बचाइए। आप कोई भी नौकरी कर रहे हैं उसमें से पैसे बचाइए, सेव कीजिए। एक साल तक सेव कीजिए, दो साल तक सेव कीजिए, पांच साल तक सेव कीजिए, उस पैसे से बिजनेस कीजिए। अब बात आती है कि छोटे बिजनेस में से कौन-कौन से बिजनेस किए जा सकते हैं। एक नहीं, सौ बिजनेस ऐसे हैं जो 25 से तीस हजार रुपए में, पचास हजार रुपए में शुरू किए जा सकते हैं शुरुआती तौर पर। मगर कौन कर सकता है इन बिजनेसेस को? वही बच्चा कर सकता है, वही लड़का कर सकता है, वही युवा कर सकता है जो 21 से 25 साल का हो। वो कैसे? वो इसलिए कि उस समय उसके कोई जिम्मेदारी नहीं होती है। घर वाले उससे एक रुपया नहीं चाहते हैं। घर वाले एक ही बात चाहते हैं, बेटा तू कैसे जैसे सेटल हो जा। और वो सेटल होने के साथ साथ वो खुद उनकी हिम्मत बनाएंगे, खुद मोटिवेशन देंगे और खुद कहेंगे तेरे पास जो पैसा है उस पैसे से ले ले, शुरू कर दे और हम पांच साल तक तेरे से एक धेला नहीं मांगेंगे। अब और क्या चाहिए आपको? बात आती है पच्चीस हजार रुपये से कौन सा बिजनेस शुरू किया जा सकता है। आपके घर के आगे जगह है, घर वाले आपको एक छोटी सी दुकान बना कर दे देंगे, गली के नुक्कड़ पर आपकी दुकान है या हो जाएगी, वहां आप एक छोटा सा जनरल स्टोर खोल सकते हैं। अब नवयुवकों के कमेंट्स आते हैं, दादाजी गली गली में जनरल स्टोर है, आप जनरल स्टोर बताते हो। बेटे लोगों, जिस प्रोडक्ट की सुबह आंख खुलते ही रात को सोते समय तक जरूरत रहती है, हर घर को, देश के हर नागरिक को, गरीब हो चाहे अमीर हो, वो बिजनेस छोटा कैसे हो सकता है? छोटा इसलिए है कि आपने केवल पच्चीस हजार लगाए हैं, ये तो मैं कह रहा हूं, आप उसमें पचास हजार लगा सकते हैं, लाख रुपए लगा सकते हैं। आपको अपने आप पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मुझे लॉस नहीं होगा। और लॉस होगा कैसे, मेरे समझ में नहीं आती है। कुछ लोग कहते हैं लॉस हो जाएगा बिजनेस में, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? आप जो प्रोडक्ट खरीद के लाते हैं उस पर दस से बारह परसेंट पैसे लगा करके, बढ़ा करके आप ग्राहक को देंगे, कैसे लॉस हो जाएगा मुझे समझ में नहीं आता।
दादाजी उधार चली जाती है। उधार किसने दिए? चोर के ले गया आपसे कोई? नहीं। क्यों दी आपने? किसको पूछ के दी? आपके पापा जी ने कहा है उधार दे देना। नहीं, ग्राहक नहीं आ रहे थे, मैंने सोचा आज बिक्री नहीं हुई, चलो दे देते हैं। तो तुमने सोचा तो वैसे ही दुकान खुली छोड़ के चले जाता, लोग लूट के ले जाते। इस तरह आप उधार चाहे जैसे आदमी को उधार दे देते हैं जिसको आप जानते नहीं, जिससे कभी आपका व्यवहार नहीं पड़ा, उसको आपने नहीं दादाजी जानकार थे तो देते ही क्यों हो उधार? मैं तो उधार की कहता नहीं हूं। अब आप उधार देते हो तो भुगतो। दादाजी रिलेटिव था तो रिलेटिव होने से क्या हुआ? आप ये कहो ना मैं तो पेन रखता ही नहीं, लिखूं कहाँ? कॉपी रखता ही नहीं, लिखूं कहाँ? उधार की डायरी नहीं डाल रखी, पापा ने मना कर रखा, सौ बहाने हैं आपके पास में। मुझे प्रोडक्ट खरीद के लाने में दिक्कत होती है, मैं उधार नहीं दे सकता, मेरे पास नहीं है। क्यों बन गए आप धन्ना सेठ? इसीलिए आपको लॉस लगता है। अब बात आती है और कौन कौन से ऐसे बिजनेसेस हैं जो 25 से पचास हजार रुपए में शुरू किए जा सकते हैं। इसका वीडियो, इस वीडियो का पार्ट टू आएगा, उसमें जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आता है सारे दोस्तों को भेजिएगा, हर उस नवयुवक को भेजिएगा जो बेकार बैठा है, जो बेरोजगार बैठा है, जो पैसा कमाना चाहता है मगर कमा नहीं पा रहा है, जो जुझारू नवयुवक है मगर रास्ता नहीं दिख रहा, जो आपका रिलेटिव है और बेरोजगार बैठा है, भेजिए उसको, जरूर वो आपके एक भेजे हुए वीडियो से उसकी तकदीर खुल सकती है, किस्मत खुल सकती है। दोस्तों, किस्मत उन्हीं की खुलती है जो मेहनत करते हैं, जो नित्य नई जानकारियां प्राप्त करते हैं, उन्हीं की किस्मत खुलती है। बाकी लोगों की किस्मत सोई हुई रहती है। यदि नहीं तो एक कमेंट जरूर कीजिएगा। नमस्कार।